जै महलक्ष्मी बोलरे बाणी में अमरित खोलरे बंद तरी किसमत के ताले मया देंगी कोलरे जे महलक्ष्मी भोलने, आने में मरत भोलरे, अन्ड तेरे किसमत के ताले मया देगे भोलरे ओ महलक्ष्मय नमो नमा, विश्नु प्रियाय नमो नमा, धनप्रदाय नमो नमा, सिंदु सुताय नमो नमा ओ महलक्ष्मय नमो नमा, विश्नु प्रियाय नमो नमा, धनप्रदाय नमो नमा, सिंदु सुताय नमो नमा भक्त जनों, मया लक्ष्मी का पहला अवतार है आदी लक्ष्मी का, जिने भक्त महलक्ष्मी के नाम से भी पोचते हैं महालक्षमी का यह स्वरूप भिगूरिशी की कन्या के रूप में है श्रीमत भागवत पुरान के नुसार मां के इसी स्वरूप से तृदेवों का स्रिजन हुआ था और महाकाली और महासरस्वती ने भी श्रिष्टी में इसी रूप से आकार प्राप्त किया था आदी लक्ष्मी मैया जीव जन्तों में जीवन और प्राणियों में मोक्ष प्रदान करने वाली है तो बोलिए आदी लक्ष्मी मैया की जे भक्त जनों मा लक्ष्मी का तूजा स्वरू धन लक्ष्मी का है नाम से ही जग जाहिर है भक्तों मा का यह स्वरूप प्राणियों को धन धान सुख यश और वईभव प्रदान करने वाला है मा के इसी स्वरूप ने विश्णु जी का कर्ज कुबेर से चुकाया था भक्तों मा के एक हाथ में कमल पुश्पुत और गूजे हाथ में धन से भरा हुआ कलश है तो मा के इस स्वरूप को पूजने वाले जीवन में कभी रिणी नहीं रहते तो बोलिए धन लक्ष्मी मैया की भिगूरिशी की कन्या बनकर आदि लक्ष्मी मा आई तीनो देव को मैया ही तो अपने रूप से उपजाई धन लक्ष्मी रूप में विश्णू जी का कर्ज चुकाया था धन से भरे कलश से भक्तों धन धान तो लुटाया था जै महलक्ष्मी बोल रे बानी में अमरित घोल रे बंद तरी किस्मत के ताले मैया देंगी कोल रे ओमा लक्ष्मै नमो नमा धिश्म प्यारै नमो नमा धन प्यारै नमो नमा सिंदू सुपारै नमो नमा भक्तों महलक्ष्मी मा का तीजा स्वरूफ धान लक्ष्मी अर्थात अनाज लक्ष्मी है अन्पूर्णा स्वरूपा माता धान ये लक्ष्मी अपने भक्तों को अनाज प्रदान करती है यदि धान्य लक्ष्मी मा को प्रसन्य करना हो तो भोजन का अनादर कदापी नहीं करना चाहिए जिन घरों में अनाच का निरादर नहीं होता वहाँ धान्य लक्ष्मी मैया सदा अपना वास करती है तो बोलिए धान लक्ष्मी मैया की जे भक्तों मा का चोथा स्वरूप गजलक्षमी का है मा का यह स्वरूप कमल पुष्प पर विराजमान है तथा दो हाती मा का आवाहन सैदेव करते रहते हैं मा का यह स्वरूप क्रिशी और उर्वरता प्रदान करता है मा के इसी स्वरूप के कारण इंद्र ने अपने खोए हुए राज्य को वापस प्राप्त किया था अतहे भक्त लोग इन्हें राज लक्ष्मी के नाम से भी पूचते हैं इनका पूजन करने से कृषी खेत्र में उन्नती और संतान प्राप्त होती है तो बोलिए राज लक्ष्मी मैया की जै धन्य लक्ष्मी मैया भक्तों अन के भंडार भरे अन पूर्णा मैया की मिल करके सब जैकार करे क्रिशी और उर्वर्ता देता गज लक्ष्मी का रूप है राज योग भगतों को देता राज लक्ष्मी रूप है जै महलक्ष्मी बोल रे बाणी में अमरित खोल रे बंद तेरी किसमत के ताले मैया देंगी खोल रे माता महलक्ष्मी का पंचम सरूप है संटान लक्ष्मी का इनका आराधन करने वाली बांज स्त्रियां भी संटान का सुख प्राप्थ करती हैं भगतों और जिन इस्त्रियों के पहले से ही बालक हैं, वो अपनी संतानों की लंबी आयू के लिए मा के इस स्वरूप का पूजन करती हैं मा के स्वरूप से उनकी संतानों को अभैवदान प्राप्त होता है तो बोलिए संतान लक्ष्मी मैया की भक्त जनूप मा का छटा स्वरूप वीरा लक्ष्मी का है मा का यह स्वरूप भक्तों को युद्ध में विजय प्राप्त करवाता है मा की आठ हुजाएं है जिन में मा तलवार, त्रिशूर, धनुषबान आदी जैसे हमोग अस्त्रशस्त्र धारन करती है मा वीरा लक्ष्मी के आराधन से प्राणियों को सौभाग्य और सम्रिध्धी की प्राप्ती होती है तो बोलिए वीरा लक्ष्मी मैया की संतान लक्ष्मी मैया तो बांजन को संतान दे लंबी उम्र काउन बच्चों को मैया जी वरतान दे अस्त भुजाधारी मैया का वीरा लक्ष्मी रूप है युद्ध में तो विजय दिलवाए मैया का स्वरूप है जै महलक्ष्मी बोल रे वानी में अमरित घोल रे बंद तेरी किस्मत के ताले मैया देंगी कोल रे ओम्मालक्ष्मै नमो नमा विश्म प्रयाय नमो नमा धनप्त आलै नमो नमा सिंदू सुपाय नमो नमा भक्त जनो मा का सब्तम स्वरूप विजय लक्ष्मी अत्वा जया लक्ष्मी भी कहाया जाता है इस स्वरूप का अराधन करने से प्राणियों के जीवन के हर मोण पर उन्हें विजय प्राप्त होती है मा का ध्यान जो भी लगाता है जीवन में सदा सुख पाता है मा अस्ट भुजादारी कमल कुष्प पर विराजमान है तो अस्ट भुजी मा विजय लक्ष्मी की जय जय कार करते हुए बोलिए बोलिए अस्ट भुजी मा विजय लक्ष्मी की जय मा का अस्टम स्वरूप विद्या लक्ष्मी का है भक्तूप नाम से ही जाहिर है मा का यह स्वरूप प्राणियों में विद्या और ज्ञान का स्रिजन करता है मा के आराधन से सभी वक्तों को शिक्षा प्राप्त होती है और प्राणी अपने जीवन में शिक्षा के सहारे अनेक अनेक उन्नतियों को प्राप्त करता है तो बोलिए शिक्षा लक्ष्मी की विजया लक्ष्मी मैया भगतों जीत सभी को देती है हार के संकट को मैया जी एक पल में हर लेती है विजया लक्ष्मी मैया सबको बुद्धी ज्यान प्रदान करे ज्यान और विज्यान की शिक्षा भगतों को वो दान करे जै महा लक्ष्मी बोल रे बाणी में अमरित घोल रे बंद तेरी किस्मत के ताले मैया देंगी घोल रे ओ मालक्षमे नमो नमा, धिश्न प्याये नमो नमा, धन प्रगाये नमो नमा, जिन्दु सुपाये नमो नमा भक्त जनो मालक्षमी के ये आठ स्वरूप आपको धन, संपक्ति, वैभव, यश और गीर्ती प्रदान करने वाले हैं तो आईए सच्चे हृदय और सच्चे भाव से खीर सागर में विद्यमान मा विश्नु प्रिया महालक्षमी के इन स्वरूपों का आराधन कीजिए और जीवन में सैदेव सुख प्राप्त कीजिए महालक्ष्मी के इन आठ रूपों का आराधन करने वाला भौतिक जीवन में समस्त सुख भोग कर अंत में वैकुंठ लोग को प्राप्त करता है तो बोलिए अस्ट लक्ष्मी मैया की जिसने लक्ष्मी मा को जाया जीवन में सुख पाया है धन धान भंडारे भरती महलक्ष्मी मा माया है कमल का पुष्प चड़ाओ भक्तों मैया का गुणगान करो चंदन तिलक लगा मैया को लक्ष्मी का आवान करो जै महलक्ष्मी भोल रे वानी मैं अमरित खोल रे बंद तेरी किस्मत के ताले मैया देंगी खोल रे ओमालक्ष्मै लमो नमा दिश्म प्रियाए लमो नमा धन अपनायाए लमो नमा जिन्डु सुपायाए लमो नमा